आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल oraon TV JH में। और आज की क्लास में हम लोग एनिमल्स नेम करने वाले हैं, यानी कि जानवरों के नाम, जिसे हम लोग कुड़ुख में किंको बोलते हैं, ठीक है। तो आप लोग टॉपिक का नाम देख ही सकते हैं, पोस किंको अरा बनिया किंको। पोस किंको का मतलब क्या होता है? पोस किंको का मतलब होता है पालतू जानवर, जैसे कि आपका हो जाएगा गाय, ठीक है, बिल्ली, कुत्ता, ये सब क्या है, हमारे पालतू जानवर हैं। और आपका बनिया किंको, बनिया किंको का मतलब होता है जंगली जानवर, ठीक है, जिन्हें हम पालतू नहीं बना सकते जनरली, लेकिन बनाया जा सकता है, लेकिन बनाते नहीं हैं, तो उन्हीं को हम लोग बनिया किंको कहते हैं, जो जानवर जंगली होते हैं, ठीक है। तो आज इसी टॉपिक को हम लोग स्टार्ट करेंगे। इससे पहले भी मैंने इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाया था, लेकिन उसमें कम जानवरों के नाम को मैंने कवर किया था, और इस वीडियो में मैं ज़्यादा से ज़्यादा जानवर के नाम को कवर करूँगी, ठीक है। तो चलिए फिर इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पोस किंको से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहला नाम है अड्डो। अड्डो का मतलब होता है बैल, ठीक है, अड्डो मतलब बैल। दूसरा देखते हैं ओए। ओए का मतलब होता है गाय, ठीक है। तो बैल अलग चीज है और गाय अलग चीज है। बैल को हम लोग कहते हैं अड्डो और गाय को कहते हैं ओए। चलिए आगे देखते हैं मनखा। मनखा का मतलब होता है भैंस। तो मेल और फीमेल दोनों ही भैंस को हम मनखा कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं एड़ा। एड़ा का मतलब होता है बकरी या फिर बकरा, ठीक है। तो बकरी को हम, बकरी को भी हम एड़ा कहते हैं और बकरा को भी हम एड़ा कहते हैं। नेक्स्ट देखिए बछरू। बछरू का मतलब होता है गाय का बच्चा, मतलब कि मेल बच्चा हो चाहे फीमेल बच्चा हो, ठीक है, यानी कि बछड़ा भी हो सकता है या फिर बछड़ी भी हो सकती है, तो उसको हम बछरू कहते हैं। नेक्स्ट है आपका घोड़ो। घोड़ो का मतलब होता है घोड़ा। नेक्स्ट है आपका अल्लाह। अल्लाह का मतलब होता है कुत्ता, ठीक है, मेल कुत्ता और फीमेल कुत्ता दोनों ही कुत्ता को हम अल्लाह कहते हैं। लेकिन मेल कुत्ता के लिए एक और वर्ड यूज होता है, कोटा अल्लाह, ठीक है, कोटा अल्लाह मतलब कि मेल कुत्ता। और फीमेल कुत्ता के लिए हम कुटी अल्लाह वर्ड यूज करते हैं, ठीक है। और इसके बारे में एक और इन्फॉर्मेशन देती हूँ, जैसे कि अल्लाह पेन। अल्लाह पेन का मतलब होता है पिस्सू, जो कि कुत्ते में पाया जाता है, ठीक है। अल्लाह खद यानी कि कुत्ते का बच्चा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बिरखा। बिरखा का मतलब होता है बिल्ली। नेक्स्ट है किस या फिर किस्सी, ठीक है, इसका मतलब होता है सुअर, ठीक है। तो सुअर मेल और फीमेल दोनों को ही हम लोग किस या फिर किस्सी कहते हैं। लेकिन जो फीमेल सुअर होती हैं उनके लिए हम कटड़ी वर्ड भी यूज़ करते हैं, ठीक है, कटड़ी या फिर बूढ़ी। तो आप ये दोनों ही वर्ड मेल फीमेल सुअर के लिए यूज़ करते हैं।
चलिए अब हम लोग दूसरी टॉपिक स्टार्ट करेंगे, यानी कि बनिया किंको के बारे में, ठीक है। तो पहला नाम है चिड़रा। चिड़रा का मतलब होता है गिलहरी, ठीक है, गिलहरी मतलब चिड़रा। नेक्स्ट है आपका मिढ़ो। मिढ़ो का मतलब होता है भालू, ठीक है, मिढ़ो मतलब भालू। नेक्स्ट है लकड़ा। लकड़ा का मतलब होता है बाघ या फिर शेर। तो बाघ के लिए भी हम लकड़ा वर्ड यूज़ करते हैं और शेर के लिए भी हम लकड़ा वर्ड ही यूज़ करते हैं, लेकिन शेर के लिए हम सिंह वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका मुया। मुया का मतलब होता है खरगोश, ठीक है, मुया मतलब खरगोश। नेक्स्ट है माक। माक का मतलब होता है हिरन, ठीक है, हिरन। नेक्स्ट है उसगा। उसगा का मतलब होता है चूहा या फिर मूषक। मूषक का साइज थोड़ा सा बड़ा होता है, ठीक है, ये खेतों में पाया जाता है, तो इसको हम लोग उसगा कहते हैं। नेक्स्ट है आपका चोट्टो। चोट्टो का मतलब होता है चूहिया या फिर छोटा चूहा, तो इन दोनों को हम लोग चोट्टो कहते हैं। चोट्टो जनरली घरों में पाया जाता है, ठीक है, और उसगा ज़्यादातर आपका खेतों में पाया जाता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहूँगी लाइव ट्यूशन क्लास के बारे में, जहां आप लोग मुझसे लाइव क्लासेस में कुड़ुख पढ़ सकते हैं और अपना क्वेश्चन यानी कि डाउट मुझसे पूछ सकते हैं। यही नहीं, वहाँ पर आपको और भी कुड़ुख लोगों से बात करने का मौका भी मिलेगा। हमारे कुड़ुख क्लास से आप लोग बहुत ही आराम से कुड़ुख सीख सकते हैं और वो भी बहुत जल्दी। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप हमारा kurukh spoken course, जिसमें आपको रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेगा, जिसे आप कभी भी कहीं भी और जितनी बार चाहे उतनी बार देख सकते हैं, जिसमें आपको केवल लाइन से वीडियोस देखना है और आप लोग कुड़ुख आसानी से सीख सकते हैं। ये दोनों ही आपको हमारे mobile app Oraon TV JH में मिलेगा, जो आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहे तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग वहां से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट है आपका पिट्ठो। पिट्ठो का मतलब होता है हाथी, ठीक है, हाथी मतलब पिट्ठो। नेक्स्ट है सही। सही का मतलब होता है साही। नेक्स्ट है आपका सिकटा। सिकटा का मतलब होता है सियार या फिर गीदड़। नेक्स्ट है आपका चिगला। चिगला का मतलब भी सियार होता है, ठीक है। तो सिकटा का मतलब सिकटा यानी कि सियार और गीदड़, और चिगला का मतलब सियार होता है। नेक्स्ट है आपका हुंडरा। हुंडरा का मतलब होता है भेड़िया, हुंडार। नेक्स्ट है आपका बंडो। बंडो का मतलब होता है बिल्ली की ही प्रजाति, जो कि साइज में बड़ी होती है और ये जंगलों में रहती है, ठीक है, तो इसको हम लोग बंडो कहते हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। क्लास कैसा लगा आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दीजिएगा। और यदि आप लोग हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कोई भी नई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.